नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे तुतलाना और हकलाना यानी Stammering और Lisping के बारे में। इसके अलावा जानेंगे तुतलाने और हकलाने के कारण, तुतलाने और हकलाने के प्रकार एवं तुतलाने और हकलाने की होमियोपैथिक दवाओं के बारे में।
तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर लें ताकि जब भी हम अगली वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
दोस्तों, कई बच्चों को जन्म से ही हकलाने या तुतलाने की बीमारी होती है। वो शब्दों को साफ तरीके से नहीं बोल पाते हैं। ऐसे में होमियोपैथिक दवाइयों का प्रयोग कर इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, तुतलाना या हकलाना बोलने से जुड़ा एक विकार है जिसमें कोई बच्चा या व्यक्ति कुछ अक्षरों या शब्दों का उच्चारण सही से नहीं कर पाता है। उदाहरण के लिए वह जरूर को जलूल और क्या की जगह तिया का उच्चारण करेगा। भारत में जिन लोगों को तुतलाने की समस्या है वे कुछ अक्षरों की जगह त या ल अक्षर का इस्तेमाल करते हैं। यही वजह है कि इसे हिंदी में तुतलाना कहा जाता है। वैसे तो यह दुर्लभ और लाइलाज नहीं है, लेकिन यदि स्थिति लंबे समय तक बनी रही तो यह चिंता का विषय हो सकता है, क्योंकि अक्सर ऐसे बच्चों के सहयोगी उन्हें चिढ़ा सकते हैं। इससे उनके आत्मसम्मान को ठेस पहुंच सकती है। यह स्थिति स्पीच डिसऑर्डर के अंतर्गत आती है, जिसमें बच्चा या कोई व्यक्ति सही से कुछ शब्दों या अक्षरों का उच्चारण नहीं कर पाता है। खैर, अच्छी बात यह है कि उचित या जल्दी ट्रीटमेंट शुरू कर देने से इस स्थिति से छुटकारा पाया जा सकता है। तुतलाना या हकलाना के क्या कारण हैं? वैसे तो किसी स्पीच डिसऑर्डर की तरह तुतलाने का कारण भी स्पष्ट नहीं हो पाया है, लेकिन ज़्यादातर यह समस्या छोटे बच्चों में पाई जाती है, खासकर जिनके सामने के दांत टूट जाते हैं। कुछ मामलों में यह जीभ, तालू या दांतों की संरचना ठीक से ना होने की वजह से भी हो सकता है, लेकिन वे आमतौर पर मुख्य कारण नहीं होते हैं। कुछ मामले ऐसे भी देखे गए हैं जिनमें बच्चे को शारीरिक असामान्यता नहीं होती है, लेकिन उन्हें तुतलाने की समस्या होती है। माना जाता है कि कुछ बच्चे लिस्प से ग्रसित दूसरे बच्चों या बड़ों की नकल कर सकते हैं। एक थ्योरी यह कहती है कि तुतलाने की समस्या टंग थ्रस्टिंग की वजह से हो सकती है। टंग थ्रस्टिंग एक शारीरिक व्यवहार है जिसमें निगलने और बोलने के दौरान जीभ को दोनों दांतों के बीच बाहर धकेलने की कोशिश की जाती है। तुतलाना के अन्य कारणों में शामिल हो सकते हैं किसी तरह का मानसिक रोग, मुंह के अंदर खासकर जीभ की संरचना या बनावट सही से ना होना।
दोस्तों, अब जानेंगे तुतलाना और हकलाना की होम्योपैथिक दवाएं। केस वन, प्रमुख औषधि। काफी प्रयास करने के बाद ही मुंह से कोई शब्द निकले तो Stramonium 30 पोटेंसी की दो बूंद दिन में दो बार प्रयोग करनी चाहिए। केस टू, बच्चों का तुतलाना होने पर Bovista 30 पोटेंसी की दो बूंद दिन में दो बार प्रयोग करनी चाहिए। केस थ्री, बोलते समय बीच-बीच में शब्द छूट जाए तो Chamomila 30 पोटेंसी की दो बूंद दिन में दो बार प्रयोग करनी चाहिए। केस फोर, शब्द मुंह में आते आते मुंह में ही रह जाए तो Cicuta 30 पोटेंसी की दो बूंद दिन में दो बार प्रयोग करनी चाहिए। केस फाइव, रोगी जब सिर्फ कुछ खास शब्दों पर ही अटके तो Lachesis 30 पोटेंसी की दो बूंद दिन में दो बार प्रयोग करनी चाहिए।
परामर्श।
नोट, होम्योपैथी में रोग के कारण को दूर करके रोगी को ठीक किया जाता है। प्रत्येक रोगी की दवा उसकी शारीरिक और मानसिक अवस्था के अनुसार अलग-अलग होती है। अतः यदि आप लंबे समय से इस समस्या से परेशान हैं तो बेहतर होगा कि आप चिकित्सक के परामर्श से दवा का सेवन करें।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इसी प्रकार की होम्योपैथी से जुड़ी जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।